तो आ गया, कैसे हो भाई साहब? सर्दियां आ रही हैं, ठंडे पानी में तो नहा नहीं सकते, मैया रोती है कैसे नहाएंगे हम। अब ऐसे में geyser की आवश्यकता है। लेकिन जिन लोगों के घर में geyser नहीं है वो geyser ले आते हैं गैस वाला, ये लगवा भी रखा है कि इंस्टेंट है, सस्ता है, खस्ता है। भाई तुम बताऊं, यदि तुम्हारे घर में गैस का geyser लगा हुआ है ना, साले को अभी निकाल के फेंको। और ये जो लगवाने जा रहे हैं ना, भाई मरोगे ना। गैस का geyser is a Ghanta geyser. क्या प्रॉब्लम है इसके साथ? देखो लोग शुरू शुरू में लगवा तो लेते हैं, छह हजार रुपए में सस्ता लग जाता है, इंस्टेंट गरम इंस्टेंट ये ना वही, लेकिन ना, कई घटनाएं ऐसी घटी है। मुंबई की एक लड़की, तीन चार केस ऐसे हुए हैं जहां पर गैस के geyser की वजह से बहुत दुर्घटनाएं घटी हैं। क्यों घटती हैं दुर्घटनाएं? देखो इसमें एलपीजी सिलेंडर होता है, लोग बंद बाथरूम में भी लगवा लेते हैं गैस का geyser. एक तो गैस का geyser खुले में लगना चाहिए, नीले गगन के तले नहाने हम चले, ताकि उसमें से जो कार्बन मोनोऑक्साइड निकलती है वो आदमी को नुकसान देती है। अगर आप बंद में ही लगा लोगे तो निकले जाएगी और घुसे जाएगी और बेहोश पड़े रहोगे और लोग सोचेंगे साला आज कैसे छह महीने में नहा रहा है जो निकल ही नहीं रहा। बाहर से शोर में जाता है कितना रगड़ेगा। तो ऐसे में आप बेहोश पड़े हैं और अगले को लग रहा है तुम नहा रहे हो। <laughs> तो गैस का geyser बहुत ही नुकसानदेह होता है, और क्योंकि वो गैस है तो ऐसे में अंदर बंद में और खच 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 अनसेफ। अगर आपने उसको बंद नहीं किया, चलाते ही घुस गए, तो ऐसे में दुर्घटना होने के भी चांसेस हैं। ये आपके जीवन का रिस्क है। सस्ता है लेकिन बहुत ही खतरनाक है। आपने सुना है ना, सस्ता रोए बा <coughs> तो आपके जीवन का रिस्क है। आपने सुना है ना, महंगा रोए एक बार, लेकिन ऐसा सस्ता रोने के लिए भी नहीं बचेगा। तो आपके घर में यदि गैस geyser है, लेने जा रहे हो तो अभी अटक जाओ, मत जाओ। कंपैरेटिवली बिजली वाला आप geyser लो, वो थोड़ा महंगा पड़ता है लेकिन मस्त शुरू शुरू में। और यहां पर मैं आपको जो बिजली वाले geyser हैं इसके बारे में भी छोटी चीजें बताना चाहता हूं कि आप वो भी ढंग का लेके आए। इसमें भी दो तरह के आते हैं, इंस्टेंट और स्टोरेज वाला। इंस्टेंट वाला आप बटन दबाओ और नहा लो, लेकिन इंस्टेंट वाले की प्रॉब्लम यह है कि वो नहाने के लिए ढंग से यूज नहीं हो पाता, क्योंकि आप उसे इंस्टेंट गर्म करो लेकिन उसमें बहुत ज्यादा पानी नहीं आता। स्पेशली इंस्टेंट वाला बर्तन वर्तन धोने के लिए यूज किया जाता है, वॉश बेसिन के लिए यूज किया जाता है, ताकि तुरंत नहा गर्म किया और तुरंत अपने बर्तन वर्तन धो लिए। नहाने के लिए बहुत थोड़ा सा उसमें निकलता है और एक बार बाल्टी भर जाएगी, फिर उसके बाद आपको वेट करना पड़ेगा, तो आप उसमें पूरे नहा पाते। कभी कभी आधा साबुन लग गया, आधा ठंडे से नहा रहे हो, आधा गर्म से नहा रहे हो। तो इंस्टेंट वाला तो इस काम होता है। इंस्टेंट वाला नहाने के लिए यूज नहीं करते, बर्तन वर्तन धोने के लिए वॉश बेसिन में लगा दिया या रसोई में लगा दिया, इसलिए होता है। लेकिन मेन नहाने वाला जो होता है वो होता है स्टोरेज वाला। स्टोरेज मतलब उसमें छह लीटर से लेके पैंतीस लीटर तक का पानी स्टोर होता है। क्या वो लगा दिया घर में, आपने बटन दबा दिया, पांच मिनट में वो स्टोर करके पानी को गर्म कर लेगा। अब नहाए जाओ और मौज उड़ाए जाओ। अब इसमें जो एक वर्टिकल आता है, एक खड़ा हुआ आता है। वर्टिकल इसलिए होता है, कभी-कभी बाथरूम छोटे होते हैं ना, मान लो बाथरूम छोटा है और आपने ऐसे खड़े वाला लगा दिया तो तुम्हारे मुंह पे ही लगेगा ना वो, तो ऐसे में वो वर्टिकल है ताकि जगह बचती रहे, ये इंपॉर्टेंट है। तो आप वर्टिकल देखो या ऐसे पड़ा हुआ देखो, वो आपकी चॉइस है, बट ब्रांडेड लेना, कोई टुच्चू मुच्चू पप्पू चप्पू कंपनी मत ले लेना, सुसरा वो भी फट जाएगा, रोज बर्बाद हुआ रहेगा। इसकी लाइफ भी बहुत अच्छी है, ज्यादा से ज्यादा ये चलता है बढ़िया। और वाले तो जल्दी से खराब भी हो जाते हैं, लेकिन इसकी लाइफ सबसे बढ़िया होती है। तो आपको electric geyser ज्यादा बढ़िया यही लेना चाहिए। कंपनी वाले आपको स्मार्ट geyser के रूप में बेचते रहते हैं, स्मार्ट geyser, अरे घंटा स्मार्ट geyser मत लो, मत करो पैसे बर्बाद। एक सॉकेट आता है स्मार्ट प्लग, वो आठ सौ सात सौ रुपए का आता है, उसे लगा दो और करो Alexa geyser on geyser off, दस मिनट बाद ऑन, वो उतने में ही काम कर देता है। फालतू फंड के पैसे इसमें मत देना आप। ये है electric geyser. और electric geyser का जो स्टोरेज है वो आप अपने परिवार के हिसाब से रख लो। जैसे कि आपके परिवार में मान लो दो तीन आदमी हैं, तो आप 10-15 लीटर वाला geyser ले सकते हो इलेक्ट्रिक, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ये तुम्हारे घर में ससुरा कुटुंबी रह रहा है तो भाई तुम्हें कई सारे geyser लगाने पड़ेंगे, लेकिन आप पांच सात आदमी हैं तो फिर 25 से ऊपर लीटर वाला ले लेना। और इसमें भी आप स्टार देखना, ज्यादा से ज्यादा स्टार वालों कम से कम बिजली खाएगा। बाकी सभी geyser सस्ते पड़ते हैं लेकिन बकवास है। सोलर geyser भी आप एक बार को ले सकते हो। सोलर geyser शुरू में महंगा पड़ता है, बाद में वो बिजली नहीं खाता तो सस्ता पड़ता है। तो ये geyser का पूरा अनुपात है। तो आप यदि gas geyser ले रहे हो तो मत लो, instant geyser अपने बर्तन वर्तन धोने के लिए लो, और electric geyser जो मैंने बताया इस हिसाब से लो। gas geyser में किसी दिन सुसरे पड़े रहोगे और मत लो।